आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, let's start the question. Why is there no educational qualification for contesting election in India? Okay, so question में हमसे पूछा गया है कि एजुकेशनल qualification मैटर क्यों नहीं करती इलेक्शन लड़ने के लिए इंडिया में। ओके, इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करने के लिए। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री है। वहां पर जो इलेक्शन में लोग सिलेक्ट किए जाते हैं या फिर जो लोग इलेक्शन लड़ते हैं वो लीडरशिप क्वालिटी के बेसिस पर लड़ते हैं कि वो कितना लीडरशिप क्वालिटी रखते हैं। अगर हम बात करें सेकंड पॉइंट की यहाँ पर, तो जो कैंडिडेट है जो इलेक्शन लड़, लड़ रहा है वो उसके अंदर क्वालिटी होनी चाहिए एबल टू स्पीक की, कि वो ढंग से बोल पाए और जो लोग हैं उनके साथ एक अच्छा कनेक्शन बना पाए और उनको अपनी बात समझा पाए और उनके लिए काम कर पाए। ठीक है, एक्ट फॉर द पीपल। जो यहाँ पर तीसरा पॉइंट है वो ये है कि जो भी कैंडिडेट इलेक्शन लड़ रहा है या जो भी कैंडिडेट इलेक्शन विल कर लेता है, इलेक्शन जीत जाता है, तो उसके अंदर ये क्वालिटी होनी चाहिए कि वो सुटेबल डिसीजन ले सके लोगों के लिए। ठीक है, वो एक सही डिसीजन ले सके लोगों के लिए। ठीक है, तो उसके बाद अगर हम बात करें तो अगर हम डेमोक्रेसी की बात करें तो जो डेमोक्रेसी है, so democracy is all about by the people, to the people and for the people. अगर जो लोग इलेक्ट कर रहे हैं या फिर चूज कर रहे हैं किसी भी पर्सन को अपना वोट देके, अगर लोग सेटिस्फाइड हैं उस कैंडिडेट से तो उसकी qualification मैटर नहीं करती। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।